Hathras गैंगरेप की पीड़िता के परिवार से मिलने गए दिल्ली की Kondli से Aam Aadmi Party के विधायक kuldeep kumar के खिलाफ hathras के चंदपा कोतवाली में महामारी एक्ट के तहत केस दर्ज किया गया है। दरअसल विधायक kuldeep kumar पर आरोप है कि उन्होंने कोरोना संक्रमित होने के बावजूद hathras में परिवार से मुलाकात की। दरअसल 29 सितंबर को आप विधायक kuldeep kumar ने खुद ट्वीट करके कोरोना संक्रमित होने की जानकारी दी थी। kuldeep kumar ने ट्वीट किया था, पिछले दो दिनों से मुझे हल्का बुखार होने की वजह से आज मैंने covid-19 टेस्ट कराया, जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जिसके बाद मैं घर पर होम आइसोलेशन में रहूंगा। जो भी साथी पिछले दो तीन दिनों में मुझसे मिले हैं वो अपना टेस्ट जरूर करा लें। लेकिन 4 अक्टूबर को विधायक kuldeep kumar ने hathras पहुंचकर पीड़ित परिवार से मुलाकात की और इस मुलाकात का वीडियो ट्वीट भी किया। इस मुलाकात के बाद दिल्ली बीजेपी ने विधायक के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। दिल्ली बीजेपी ने ट्वीट किया, 29 सितंबर को केजरीवाल जी के विधायक अपने आप को corona positive बता रहे हैं और 4 तारीख को सभी की जान जोखिम में डालकर ये घटिया राजनीति करने hathras चले गए। कौन से प्रोटोकॉल के तहत ये 5 दिन में hathras गए? इन पर एपिडेमिक एक्ट के तहत तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए। इसके बाद कोतवाली चंदपा के इंस्पेक्टर लक्ष्मण सिंह ने बताया कि आप विधायक के खिलाफ covid-19 महामारी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। महामारी एक्ट के तहत दोषी पाए जाने पर 6 महीने तक की कैद या 1000 रुपए जुर्माना या दोनों की सजा दी जा सकती है। कोरोना गाइडलाइंस का उल्लंघन करने पर कई लोगों पर महामारी एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज हो चुकी है। हालांकि इस पूरे मामले पर आप विधायक kuldeep kumar ने दावा किया है कि उन्होंने hathras जाने से पहले कोरोना टेस्ट कराया था, जिसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई थी। हालांकि विधायक की सोशल मीडिया पोस्ट के मुताबिक उन्होंने रैपिड एंटीजन टेस्ट कराया था और आईसीएमआर की गाइडलाइंस के मुताबिक रैपिड एंटीजन टेस्ट में आया नेगेटिव कंफर्म नहीं माना जाता है। Bureau report, gonews.